नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं FanCode E C S T ten Cyprus series की, जो अगला मुकाबला खेला जाएगा NCT vs BCP के दरमियान में। भाइयों, इस वीडियो के अंदर इस मैच का पूरी डिटेल से हम लोग बात करेंगे और आपको बताएंगे कि एनसीटी और बीसीपी के जो अभी तक मैचेस हुए हैं इस सीरीज में, इसमें दोस्तों एनसीटी के कौन से खिलाड़ी लगातार ओपन करते हुए अच्छे प्रदर्शन कर रहे हैं दोस्तों पूरे इस टूर्नामेंट में, कौन से खिलाड़ी फर्स्ट राउंड पे खेल रहे हैं, जितने भी प्लेयर्स हैं ना सारे प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर मैं आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा और आपको बताऊंगा कि कौन से बॉलर कंप्लीट दो ओवर तक गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे, कौन से बॉलर एक ओवर तक गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगे, कैप्टनसी के लिए किसको लेना सही रहेगा, वाइस कैप्टनसी के लिए किसे आप ट्राई कर सकते हैं। सारे खिलाड़ियों का इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आपको स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो के अंदर देने वाला हूं। बस आपको क्या करना है, इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक वॉच करना है ताकि इस वीडियो के अंदर जितने भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है इस मैच से रिलेटेड आपको मिल पाए और आप एक बेहतरीन टीम बना पाओ। लेकिन भाइयों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लेना और हमारे टेलीग्राम ग्रुप को जरूर ज्वाइन कर लेना। दोस्तों देखो, इस वीडियो के नीचे आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स पहला कमेंट में लिंक मिल जाएगा, तो जल्दी से क्लिक करके ज्वाइन कर लो हमारे टेलीग्राम ग्रुप को, क्योंकि देखो लाइनअप के बाद हमारा फाइनल टीम आपको वहां पे शेयर कर दिया जाता है। चालीस हज़ार से भी अधिक यूजर ने ज्वाइन कर लिया है, तो आपको भी ज्वाइन कर लेना चाहिए। देखो लाइनअप के बाद अगर कोई भी चेंजेस होते हैं, साथ ही साथ मैं टॉस का अपडेट और प्लेइंग इलेवन टेलीग्राम ग्रुप में आपको शेयर कर देता हूं, तो जल्दी से ज्वाइन कर लेना दोस्तों। चलिए अब हम लोग मैच के बारे में बात कर लेते हैं। ये मैच उसी ग्राउंड पे होगा जहां साइप्रस सीरीज के सारे मैचेस हुए हैं और यहां का अगर आप पिच कंडीशन देखोगे तो बैट्समैन और बॉलर्स दोनों के लिए काफ़ी बढ़िया रहा है दोस्तों। बैट्समैन भी अधिक यहाँ पे स्कोर कर पा रहे हैं और वो यहाँ पे बॉलर्स ने भी काफ़ी कमाल के विकेट निकाले हैं, खास करके पेसर्स ने। तो यहाँ पे अभी तक देखोगे ना पूरे सीरीज में उन्नीस मैचेस हो चुके हैं कंप्लीट, जिसमें से फर्स्ट बैटिंग टीम ने नौ मैचेस विन करा है दोस्तों और यहाँ पे दस मैचेस सेकंड बैटिंग टीम ने विन करा है। ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिलेगा नहीं है, टॉस का ज़्यादा लॉजिक आप यूज़ नहीं कर पाओगे इस मैच में, मतलब जो भी टीम अच्छे प्रदर्शन करेंगे उनके जीतने के चांसेस रहेगा। एनसीटी की टीम की बात कर लेते हैं तो एनसीटी की जो टीम है ना, अभी तक इस सीरीज के छः मैचेस हो जाना चाहिए था इनका, लेकिन पांच ही मैचेस हुआ है। एक मैच जो है बारिश के कारण अबंडेड रहा था और पांच में पांचों मैचेस विन करा है एनसीटी के टीम ने। लेकिन दोस्तों बीसीपी की बात करेंगे तो बीसीपी के टीम ने अभी तक इस सीरीज के कंप्लीट छः मैचेस खेल चुके हैं, जिसमें से चार मैचेस वॉन करा है और दो मैचेस लॉस करते हुए आए हैं। यानी इससे एक चीज़ तो पता चल रहा है कि यहाँ पे जो एनसीटी की जो टीम है दोस्तों, इनके थोड़ा जीतने के हाई चांस रहेंगे, इनके प्लेयर्स अच्छे फॉर्म पे चल रहे हैं। और देखो बीसीपी के भी जो खिलाड़ी है ना अच्छे खेल सकते हैं, बढ़िया खिलाड़ी है, तो बिल्कुल आप इनको भी ड्रॉप मत करना। बाकी चलिए हम लोग अब यहाँ पे एनसीटी के टीम के बारे में बात करेंगे। देखो हाँ, ऐसा चाहे तब कर सकते हैं, सात चार का कॉम्बिनेशन बना लो या फिर छः पाँच का भी कॉम्बिनेशन बना सकते हो। तो चलिए हम लोग पहले एनसीटी के टीम के बारे में बात करेंगे। देखो एनसीटी के टीम के जो ओपनर बल्लेबाज रहेंगे यहाँ पे दोस्तों इत्तेफाक जमन, जो कि अभी तक ना एक ही मैच खेला है और पहले मैच में देखोगे तो पैंतीस रन बनाए थे, चार रन खर्च किए थे पूरे दो ओवर की गेंदबाजी में, विकेट नहीं निकाल पाए थे। लेकिन एक चीज़ याद रखना, टीम के ओपन करेंगे दोस्तों अगर खेलते हैं तो, क्योंकि एक ही मैच खेला है, ये चीज़ थोड़ा ध्यान रखना, अगर खेलेंगे तो बैटिंग ऑर्डर आप यहाँ पे जान लो कि ओपन करेंगे, गेंदबाजी भी करेंगे तो इंपॉर्टेंट बहुत ज़्यादा रहेगा अगर लाइन अप में रहेंगे तो।
बाकी अगर आप देखोगे महबूब जिसन के बारे में दोस्तों तो इनका स्टेट्स आप देख लो, यहाँ पे ये बहुत अच्छे प्लेयर है, टीम के ओपन करेंगे। पहले मैच में अट्ठारह रन बनाए थे, एक विकेट निकाले, फिर अठहत्तर रन बना के एक विकेट, फिर दो विकेट, फिर पचास रन। देखो खिलाड़ी ना बहुत ही शानदार है दोस्तों, इनका अगर आप प्रदर्शन देखोगे टी टेन के फॉर्मेट में इतने अच्छे स्कोर करते हैं और पूरे इस टूर्नामेंट में अगर आप देखोगे पाँच मैच अभी तक खेले हैं, एक सौ साठ रन बना के चार विकेट निकाल चुके हैं, एक, एक से दो ओवर तक गेंदबाजी भी कर लेते हैं, एक से दो ओवर तक। तो ये भी एक बेस्ट ऑप्शन रहेगा कैप्टनसी के लिए भी आप इनको ले सकते हैं, तो बिल्कुल भी ड्रॉप मत करना। बाकी आशीष बाम की बात करेंगे तो विकेट कीपिंग में नजर आएंगे, टीम का फर्स्ट रन का बल्लेबाज है, पहले मैच में दस रन, फिर सात रन, फिर पच्चीस रन, फिर सात रन, फिर ओपन करते हुए दस रन उन्होंने बनाए हैं। तो ये भी एक अच्छे बल्लेबाज है। पूरे सीरीज में देखोगे तो फिफ्टी नाइन रन बनाए हैं। हाँ उतने अच्छे नहीं हैं जितने आप महमूद जिसन खेलते हैं, लेकिन लेना तो पड़ेगा, टीम का फर्स्ट राउंड पे बल्लेबाजी करेंगे, अच्छे प्रदर्शन कर सकते हैं, तो इनको ले सकते हैं दोस्तों। बाकी फैजल मियाँ की बात करते हैं तो टीम के कैप्टन है, सेकेंड राउंड पे बल्लेबाजी करते हुए पहले मैच में अट्ठारह रन बनाए थे, विकेट नहीं मिला था, फिर सात रन बना के तीन विकेट चटकाए, फिर दो विकेट निकाला और इसी प्रकार पूरे सीरीज में देखोगे तो पच्चीस रन बना के पांच विकेट अपने नाम किए हैं। एक ओवर तक गेंदबाजी करेंगे, प्लस यहाँ पे कभी दो ओवर भी कर रहे हैं, जैसे कि लास्ट मैच में दो ओवर उन्होंने बॉलिंग कराया, पंद्रह रन खर्च किए थे, दो विकेट निकाले थे। उसके पहले मैच में तीन विकेट निकाले थे, यहाँ पे भी दो ओवर गेंदबाजी करा था। टीम के कैप्टन है, टीम के सेकेंड राउंड पे बल्लेबाजी करेंगे। देखो स्टार्टिंग के जो चार खिलाड़ी आप देख रहे हो ना, बिल्कुल ज़्यादा सोचने वाली बात नहीं है, चारों को आप बिल्कुल अपने टीम में पिक कर सकते हो। अमीर रियाज की बात करते हैं, एक ही मैच खेला है, दो ओवर तक गेंदबाजी करते हुए छह रन बना के एक विकेट निकाला है। शाही अर्जुन की बात करेंगे तो पहले मैच में एक विकेट, दो विकेट, फिर यहाँ पे फ्लॉप रहा था, फिर दो विकेट निकाले हैं। देखो ये टीम के ना अच्छे गेंदबाज है, कंप्लीट ओवर गेंदबाजी करेंगे तो इनको एज ए बॉलर ले सकते हैं। वहीं अगर देखोगे अतुल रहमान के बारे में तो दोस्तों इन्होंने भी बॉलिंग काफ़ी बढ़िया करा है, तीन मैच खेला है, तीनों मैच में देखोगे ना तो दो दो विकेट इन्होंने निकाले हैं। अच्छे गेंदबाज है तो इनको भी अपने टीम में आप ले सकते हो। यहाँ पे अगर आप चाहो तो ऐशाम अली को ड्रॉप कर सकते हैं, इनका स्टेट्स कुछ खास नहीं है, पहले मैच में फ्लॉप, दूसरे मैच में तीन रन बनाए हैं। और अमन की बात करेंगे, टीम के ओपन करते हुए पहले मैच में पचास रन एक विकेट निकाले हैं, फिर बैटिंग बॉलिंग से फ्लॉप, फिर तेरह रन बनाए, फिर फोर्टी वन रन बनाए, इसमें विकेट नहीं मिला। और इसी प्रकार पूरे सीरीज में देखोगे तो एक सौ चौदह रन बना के एक विकेट निकाले, दो बार तक गेंदबाजी करते हैं, तो इनको भी अपने टीम में ले सकते हैं, जो बहुत अच्छे प्लेयर है दोस्तों, तो इनको ट्राई करते हुए चलो। बाकी अगर आप देखोगे बिलाल हुसैन के बारे में तो इन्होंने पूरे सीरीज में देखोगे तो बयासी रन बना के एक विकेट निकाले हैं। पहले मैच में एक रन बना के एक विकेट, फिर इक्यासी रन बनाए थे, इसमें कोई विकेट नहीं मिला। प्लेयर्स बहुत अच्छा है, अगर खेलते हैं तो इनको बिल्कुल भी ड्रॉप मत करना। बाकी टोमल अमूल की बात करते हैं तो टोमल अमीनुल जो कि दो मैच खेले हैं, पहले मैच में एक विकेट, दूसरे मैच में दो विकेट मिला है। अच्छे गेंदबाज है, एज ए बॉलर सेलेक्ट कर सकते हो अगर खेलते हैं तो। देखो खिलाड़ी ना बहुत चेंज हुआ है पांच मैच में, अगर आप देखोगे काफ़ी नए नए खिलाड़ियों को ट्राई किया गया था टीम में, और यही कारण है कि इनका प्लेइंग इलेवन में देखोगे ना अभी तो पंद्रह से ज़्यादा अभी तक इनका स्क्वाड में हो चुका है। तो ये चीज़ थोड़ा ध्यान रखना। बाकी खिलाड़ी तो आपको यहाँ पे ग्यारह ही खेलते हुए नजर आएंगे, लेकिन जानकारी आपको सारे खिलाड़ियों का चाहिए, क्योंकि लाइनअप के बाद यही खिलाड़ी आपको ग्यारह खिलाड़ी खेलते हुए दिखेंगे। बाकी शफियान मोहम्मद की बात करते हैं तो पहले मैच में दो विकेट मिला था, फिर यहाँ पे एक रन बनाए, फिर अट्ठारह रन, फिर यहाँ पे फ्लॉप रहे, देख सकते हैं। इनको चाहे तो आप ड्रॉप कर सकते हैं, थोड़ा लेट बैटिंग करेंगे। पूरे सीरीज में थर्टी फोर रन बना के दो विकेट निकाले हैं, इनको ड्रॉप करो। शेखावत हुसैन का स्टेट्स कुछ खास नहीं, देखो इन्होंने दो मैच खेला है, पहले मैच में दो विकेट, फिर दो रन बना के एक विकेट निकाले, ये दो बार तक गेंदबाजी करते हैं, तो इनको ड्रॉप मत करना, अच्छे गेंदबाज इनको ले सकते हैं।
तो दोस्तों ये स्टेट्स आप देख लो, ये एनसीटी का है। बैटिंग ऑर्डर आपको ऑलमोस्ट कुछ इसी प्रकार देखने को मिलेगा और आपको इन्हीं में से कोई ग्यारह खिलाड़ी खेलते हुए दिखेंगे। बाकी लाइन अप के बाद आपको काफ़ी कुछ जानकारी मिल जाएगा। अगर आप एक बार फिर से वीडियो देखोगे तो आपको काफ़ी कुछ यहाँ पे जानकारी मिलेगा। पहले आप यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे स्टेट्स देख लो और अभी एक टीम क्रिएट कर लो। और लाइनअप के बाद अगर आपको लगे, लगेगा कि कोई खिलाड़ी आपके स्क्वाड में नहीं है, मतलब आपकी जो टीम क्रिएट किया है उसमें नहीं खेल रहे हैं, तो ईजी आप यहाँ पे चाहो तो फिर से एक बार वीडियो देख के आप अपने टीम को कंप्लीट बना सकते हैं। बाकी बीसीपी की टीम की बात करते हैं। देखो बीसीपी की टीम की तरफ से जो ओपन करते हुए दिखेंगे कुलविंदर सिंह, ये टीम के ओपनर बल्लेबाज है। पहले मैच 51 रन बनाए थे, फिर फ्लॉप, फिर 72 रन, फिर यहाँ पे एक विकेट निकाले, फिर 35 रन। और इसी प्रकार पूरे सीरीज में अगर आप देखोगे तो एक सौ छियासठ रन बना के एक विकेट निकाले हैं। देखो बॉलिंग से कुछ खास उम्मीद मत रखना क्योंकि बॉलिंग ये नहीं करते हुए दिखेंगे। बॉलिंग एक ही मैच में करा था, बाद बाकी ये ओपन करेंगे, अच्छे बल्लेबाज इनको ले सकते हैं। वकास अख्तर की बात करेंगे तो एक सौ सैंतीस रन बना के बारह विकेट अपने नाम किए, दो ओवर तक गेंदबाजी करते हैं। पहले मैच में बयालीस रन बना के एक विकेट, फिर छह रन बना के एक विकेट, फिर अठारह रन बना के दो विकेट, फिर उनतीस रन बना के छह विकेट। तो ये अच्छे गेंदबाज है, इनको कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए भी ले सकते हैं। स्टार्टिंग के दो खिलाड़ी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। बाकी दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखोगे पवनदीप जो कि टीम के फर्स्ट राउंड पे बल्लेबाजी पहले मैच में करा है, बारह रन बनाए, फिर पंद्रह रन, फिर यहाँ पे बारह, फिर बीस रन इन्होंने बनाए हैं। ये भी एक अच्छे बल्लेबाज है, टीम के टॉप पे खेलेंगे। देखो इनको अगर आप जीएल में लोगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा क्योंकि इनका सिलेक्शन कम रहेगा और इसका फायदा आप जीएल में ले सकते हैं। तो इनको जीएल में ट्राई करते हुए चलो दोस्तों। बाकी अगर आप देखोगे तेजविंदर सिंह के बारे में तो पहले मैच में चौदह रन बना के एक विकेट, फिर सोलह रन बनाए, इसमें विकेट नहीं मिला है। और पूरे सीरीज में तीस रन बना के एक विकेट निकाले, दो ही मैच खेला है। तो इसे थोड़ा ध्यान रखना, अगर खेलते हैं इस मैच में तो टीम के तीन दो तीन नंबर पर आपको बल्लेबाजी करते हुए दिख जाएंगे। बाकी राजविंदर बरार की बात करते हैं, टीम के कैप्टन है। पहले मैच में पाँच रन बना के एक विकेट, फिर एक विकेट, फिर फ्लॉप रहा था, फिर चौबीस रन बना के दो विकेट, फिर दो विकेट मिला है। और इसी प्रकार पूरे सीरीज में देखोगे थर्टी फोर रन बना के छः विकेट अपने नाम किए हैं। ये भी एक अच्छा चॉइस रहेगा, इनको ले सकते हैं। गुरविंदर सिंह जो कि पूरे सीरीज में तीन विकेट निकाले, गेंदबाजी एक से दो ओवर तक करते हुए दिख जाएंगे। स्टार्टिंग के चार मैच में इनको कोई विकेट नहीं मिला है और लास्ट के दो मैच में देखोगे तो यहाँ पे विकेट इनको मिला है दोस्तों। तो ये थोड़ा ध्यान रखना, गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे ये खिलाड़ी। बाकी ये दो मैच खेले हैं, पहले मैच में एक रन बनाए थे, दूसरे मैच में एक विकेट इनको मिला है। रेशम सिंह की बात करते हैं तो पूरे सीरीज में 69 रन बना के दो विकेट चटकाए, ये दो ओवर तक गेंदबाजी करेंगे। देखो अच्छे प्लेयर है, गेंदबाजी आप एज ए बॉलर सेलेक्ट कर लो, बाकी बल्लेबाजी से अगर पॉइंट देते हैं तो ये हमारे लिए प्लस पॉइंट रहेगा दोस्तों। देखो पांच नंबर पे बल्लेबाजी करेंगे, एक मैच में काफ़ी बड़ा स्कोर करा था इन्होंने, लेकिन गेंदबाजी दो ओवर करे हैं, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, ले सकते हैं। बाकी अगर राजेंद्र की बात करते हैं, देखो इन्होंने पूरे इस टूर्नामेंट में देखोगे थर्टी फोर रन बना के एक विकेट निकाले हैं, टीम का फर्स्ट राउंड पे तो बल्लेबाजी करा है लेकिन कुछ खास नहीं कर पाए हैं। उमर फारूक की बात करते हैं तो पहले मैच में दो विकेट फिर फ्लॉप रहा है, दो ओवर तक गेंदबाजी करेंगे, याद रखना अच्छे बॉलर है, ले सकते हैं अगर खेलेंगे तो, खेलने के थोड़ा कम चांस है लेकिन लाइनअप में आपको पता चल जाएगा। बाकी फैजल सरवार को ड्रॉप करो दोस्तों। हरदीप सिंह की बात करेंगे, इनका स्टेट्स कुछ खास इनको ड्रॉप करेंगे।
बलजीत सिंह की बात करेंगे तो छः नंबर पर बल्लेबाजी करते हुए पहले मैच सत्ताईस रन, फिर चार रन, फिर तेरह रन इन्होंने बनाए हैं। वहीं अगर नेक्स्ट स्टडी की बात किया जाए दोस्तों टीम का ना फर्स्ट राउंड पे बल्लेबाजी करेंगे। पहले मैच में बारह रन बनाए थे, विकेट नहीं मिला था, फिर छब्बीस रन बना के एक विकेट निकाले। पूरे इस टूर्नामेंट में देखोगे थर्टी एट रन बना के एक विकेट निकाले हैं। देखो ये भी खिलाड़ी अगर खेलेंगे ना तो बिल्कुल बिल्कुल आप इनको ले सकते हैं। रीज़न जो है ना टीम का फर्स्ट राउंड पे बल्लेबाजी करेंगे, अच्छे फॉर्म पे हैं, दो ही मैच खेला है, अच्छे खेला है इन्होंने, तो अगर खेलेंगे, अगर खेलते हैं लाइनअप में रहेगा तो ले सकते हैं इनको। तो ये था स्टेट्स दोस्तों इस मैच से रिलेटेड। बैटिंग ऑर्डर आपको ऑलमोस्ट कुछ इसी प्रकार देखने को मिलेगा इस मैच में भी। बाकी दोस्तों मैं लाइनअप के बाद जो है टॉस के टॉस का भी अपडेट दे दूंगा और प्लेइंग इलेवन भी टेलीग्राम ग्रुप में प्रोवाइड कर दूंगा। और कोई अगर नए खिलाड़ी खेलते हैं ना तो उनका भी स्टेट्स मैं टेलीग्राम ग्रुप में आपको प्रोवाइड कर दूंगा। तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लो, इस वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स पहला कमेंट में लिंक मिल जाएगा। बाकी जिसने वीडियो को लाइक नहीं करा भाई लाइक और सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट जरूर करना। बाकी चलिए हम लोग इसके बेसिस पे एक बेहतरीन टीम की ओर आगे बढ़ते हैं। तो चलिए अब शुरुआत करते हैं सबसे पहले विकेट कीपर से। देखो दोस्तों यहाँ पे ना मैंने तीन इंपॉर्टेंट खिलाड़ियों के बारे में मैंने बताया था। सबसे जरूरी जो है यहाँ पे जैद मोहम्मद को ले सकते हैं, जो कि एनसीटी की टीम की तरफ सबको पता होगा, टीम के टॉप पे बल्लेबाजी करेंगे। और मैंने आपको स्टार्टिंग में ही कहा था कि इनको अपनी टीम में लेते हुए चलो। अगर आप इनको कैप्टनसी के लिए भी लोगे ना तो ज़्यादा बेटर रहेगा। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए आप ले सकते हैं, बहुत अच्छे प्लेयर है। देखो head to head small league में तो बिल्कुल भी इनको ड्रॉप नहीं करना है। बाकी जो जीएल के टीम क्रिएट करना चाहते हैं ए बाम के साथ जा, जा सकते हैं, पवनदीप को ले सकते हैं। ये दोनों के दोनों जीएल के लिए एक अच्छा चॉइस रहेगा, जो कि ए बाम भी आपको टॉप पे बल्लेबाजी करते हुए दिख जाएंगे और जीएल के लिए इंपॉर्टेंट खिलाड़ी ये रहेंगे। दोस्तों बैटिंग की बात करते हैं तो तीन बैट्समैन को मैंने ट्राई कर रखा है। एनसीटी के टीम की तरफ से बहुत ही हार्ड हिटर बल्लेबाज है, के सिंह को ट्राई करेंगे, डब्ल्यू अख्तर को ट्राई करेंगे। दोस्तों इनको चाहे तो कैप्टनसी के लिए ले सकते हो। देखो कैप्टनसी के लिए सबसे ज़्यादा बेटर रहेंगे और वाइस कैप्टनसी के लिए आप जैद मोहम्मद के साथ जा सकते हैं। बाकी का चॉइस ना यहाँ पे कुछ खास है नहीं बैटिंग में, तो सोचना नहीं है किसी के बारे में। और बाकी ऑलराउंडर की बात करते हैं तो चार ऑलराउंडर को मैंने ट्राई कर रखा है। आर सिंह बरार जो हाई इंपॉर्टेंट है, बैटिंग बॉलिंग कर रहे हैं। जी सिंह ये भी बहुत अच्छे खेल रहे हैं दोस्तों, इनको ट्राई करेंगे। यहाँ पे आर सिंह को ट्राई कर रहा हूँ मैं और एफ मियाँ, ये चारों के चारों आपके लिए बेस्ट रहेगा। अगर आप यहाँ पे किसी एक को ड्रॉप करते हैं, अगर आर सिंह या फिर एफ मियाँ को ड्रॉप करते हैं तो इनके जगह में आप बॉलर्स को ट्राई कर सकते हैं, जिसमें से जी सिंह तो इंपॉर्टेंट है, इनको मैंने लिया हुआ ही है। ये दो ओवर तक कंप्लीट गेंदबाजी करेंगे। ए रहमान भी टीम के कंप्लीट ओवर बॉलिंग करेंगे और ए शाही को मैं ट्राई कर रहा हूँ। आपके पास एक चॉइस है, आप चाहे तो अभी आर सिंह को ले सकते हैं, जो कि मैंने आपको कहा था ये भी टीम के टॉप पे बल्लेबाजी कर रहे हैं और गेंदबाजी भी कर रहे हैं। कम मैचेस खेले इसलिए इसलिए इनका पॉइंट्स काफ़ी कम देखने को मिल रहा है। बाकी कैप्टनसी के लिए जैसे कि मैंने आपको कहा था ये बेस्ट रहेंगे, वाइस कैप्टनसी के लिए मैं इनको अपने टीम में ट्राई कर रहा हूँ। दोस्तों इस टीम को आप फिलहाल सेव करके रख लो। लाइनअप के बाद अगर कोई भी चेंजेस होता है तो मैं फाइनल टीम अपडेट कर दूंगा हमारे टेलीग्राम ग्रुप में, तो जल्दी से ज्वाइन कर लो। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।